इंदोर के चोटी गवाल टोली थाना शेत्र के ट्रेट सेंटर में युवक पर गोली चलाने वाले आरोपी को देर रात पुलिस ने गिरफतार किया आरोपी ने पूछताच में बताया कि 21 लाक रूपे के लेंदेंग को लेकर विवाद हुआ था जिसके चलते कपल जैस्वाल ने लाइसेंसी पिस्टल से युवक को गोली मार कर घायल कर दिया आरोपी से चार जिन्दा कार्टूस राइफल और लाइसेंस जब्त किया गया है मामला चोटी गवाल टोली थाना शेत रिस्टित मदू मिलन चुराहे के ट्रेट सेंटर पर गोली चलाने की आवाज आने से अफरा तफरी का माहूल हो गया यहां एक युवक खून में लटपस जमीन पर पड़ा हुआ था जिसे तदकाल उपचार के लिए एक नीजी अस्पिताल में भरती कराया गया जहां उसकी हालत काफी गंबीर बताई जा रही है पुलिस ने आसपास लगे सिसी टीवी फुटेज और फर्यादी के बयान के आधर पर आरोपी कपिल जैसवाल को गिरफतार किया है जानकारी के मताबिक कपिल और शेलेंद्र वर्मा का 21 लाक रूपे के लेंदेन को लेकर काफी समय से विवाद चल रहा था कपिल में रवी को बुलाया और फिर अपनी लाइसेंसी बंदूक से गोली मार दी आज शाम को थाने पर सुचना आई थी कि इंडर ट्रेट सेंटर में गोली चली है जो सुचना पर स्टाफ के साथ मैं पहुचा फिर जानकारी लगी कि उसको गायल को गोकुलदा से सब्ताल ले गए है वहाँ जाकर जानकारी लगी कि शेलिंद्र वर्मा करके हैं जो मरी माता चुराय पर रहते हैं इनकी मालवा फाउंडरी करकर लोहे डालने की फैक्टरी है जो बानगंगा में स्थित है तो जिस दरान हम लोग पहुचे तो उस समय उनका इलाज चल रहा था और डॉक्टर से पूछने पर जानका ही लगी कि वो बयान देने योग यह नहीं है कपिल जो जैसवाल है उनकी कपिल स्टील्स करके ऑफिस है इंडॉर्टरीट सेंटर में पहली मंदिल पर तो वहाँ पर कार्रेट मैनेजर राठी जी है उन्होंने कल फोन करके इनको आज के लिए बलवाया था इन लोग का आपस में पैसा लेन दिन का 21 लाख रुपए का कुछ डिस्प्यूट चल रहा था कपिल जैस्वाल से इनकी चर्चा हुई पैसे लेन दिन के उपर से और करीब 15-20 मिट की वारता लाख के बाद अचानक तक पहसा इनका विवाद बढ़ा विवाद बढ़ने पर से कपिल ने इनकी दराज में रखी हुई रिवालवर निकाल कर और उनके जान से मानने की नियस से उन पर खुली चला दी और आरूपी को भी हम लोगों ने सूचना के अधार पर उसके घर से हिरासत में लेकर पूचताच की उसको इनको गिर्फतार किया है